बराई से बड़ी खबर जहां पर पीडित की दबंगों के आगे एक भी नहीं चली। पीडित ने थाने पर परातना पत्र दिया लेकिन पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की। आख लोग कहारा रही है? देगे प्रात्ता पत्र में पीडित ने आरोप लगाया है कि जमीरी रंजिस में राम पुत्र पताले राजेंद्र पुत्र भालक राम, माधो राज पुत्र महराज दिन ने मेरे मकान के फूज में आग लगा दिया ये गटना सत्रा तारीख राद 11 बजे के आसपास की बताई जा रही है जिसमें घर का पूरा सामान शलकराख हो गया जब पीडित द्वारा थाना हुजूरपुर में सिकायती पत्र दिया गया तो वहां से पुलिस के द्वारा पीडित को भगा दिया गया रामराज माधोराज राज इंदर एक किस कितने दिन पहले किस तारिक में डाला आग लगाए आठ तारिक लगाए आपने अपली के संथाने में दिया जी दिया कोई हमारी कोई सुनवाई नहीं हुआ पुलिस लोग बोले हमसे सत्रा तरिकों गें वोड़कि तुम लोग जा ओगे कि या लेड्यी पुलिस बनायके सबस्टनों गीं जाती है कि नहीं जाती है सब्सप्रण कॉन जलाया कौन जलाके लाम राज राजिंदर मादोरा ये कौशा थाना है वहाँ गयता है पहराई भाएं इससे रापोर्ट वहा आपके क्या क्या जला उसमें उसमें हमारी जी मद्दमान पिचलों तीन थांची जल गई बरतन जल जल गया पचास जार रुप्या जो में हमने जमीन देने के लिए रख्षा था वह भी हमारा जल गया हमारा कोई चीज नहीं बचाइब अकॉन कुन जलाया माधोराज सुनवाई ना होते देख पिडित ने पुरी सरी चक बहराईज के यहां आउनलाइन प्राक्तना पत्र भेज कर कारवाई के लिए गुहार लगाई है पिडित ने दिये गे बयान में बताया कि मुझे आज तक तासील परसासन के द्वारा कोई भी सुपधा उपलब्ध नहीं कराई गई जिससे हम सभी लोग खोले आसमान के नीचे जिन्दगी बिताने को मजबूर है ऐसे में अब देखना ये है कि योगी राज में पिडित को नयाय मिलेगा या फिर ऐसे ही इस मामले को ठंडे टोकुरी में डाल दिया जाएगा इंडिया टाइम समाचार एजन्सी के लिए प्योरो रिपोर्ड